अगर इसमें कुछ डीजिट आता है तो इसमें प्रोब्लम आनी जाएगी लेकिन इसमें किसी विली वायर से हम कैसे भी जोड़ रहें तो कुछ नहीं आ रहे हैं इसका मतलब है कि यह आउट्पूट विवाग में सौर्टिक नहीं दोस्तों मैं मुहमद कि दूस्त में आपका बहुत बहुत स्वारत कर रहा है इसके बारे में जानेंगे कि किकने सेक्शन होके हैं और इसमें प्रोग्म को अडिकिक आजाता है कि कौन सा सब्कूर्ट वह है और कौन सा सर्कीट ओके है दोस्तों हमारा यह प्रैक्टिकल लैब है हमारे कुछ इस्टुटेंट जो इस अब पढ़ रहे हैं वह अपना प्रैक्टिस भी कर रहे है और यहां पे बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिकल बेस्टेडिंग दी जाती है और सर्किल डाइग्रा लेकिन हम लोग की बाइक के बारे में भी और यहां पर सिखाया जाता है तो आई दोस्तों सबसे पहले हम लोग इस जो हमारे पास पास आया है इसका इंपिदेश लेकर के जानने जा रहे हैं कि कौन सा सर्कीट में खराबी है लेकिन जानने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ इसमें कितने सेक्षन है और कैसे इसको हम अडिंटिफाइगे कि यह सर्कीट ठीक है या नहीं तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको यहां पर देखिए यह चार का पेर में तीन चैनल इधर बने है चार चार यानि 12 इधर है और 12 इधर है यानि 24 इधर टोटल लगे हैं इस सारे सेक्षन का नाम है आउटपूट और यह आउटपूट फिल्टर कैपासीटर होता है दोस्तों उसके बाद यह DC to DC कंट्रोलर सर्कीट है यानि 48 बोल्ट लेता है और 14 बोल्ट और 5 बना के दे देता है साथी साथ इसके कुछ वायर्स हैं जो कि हम लोग ठोटल में और मोटर उगरे में जोड़ते हैं दोस्तों तो आईए इसमें हमें वन वाई वन खौन सा सर्कीट में प्रोब्लम है या नहीं हम कैसे पता करें तो सबसे पहले किसी भी कंट्रोलर को रिपेर करने के लिए हमें यह जो वायर्स हैं इसका इंपिडेस लेना होता है तो पहले मैं आपको बता दूं कि यह जो वायर्स हैं ग्रीन ब्लू और येलो यानि हारा निला और पीला वायर्स जो बियल डीसी मोटर में जोड़ी जाएगी शाती साथ ये रेड़ और ब्लेक जो बैकरी की सप्लाई है दोस्तों ये जो सप्लाई दी जाती है बैकरी से 48 गोल्टा होता है तो कई बार कॉंट्रोल रिपेर करने से पहले हमें इसका इंपिडेस लेना चाहिए वायर्स हम लोग सबसे पहले इसका इंपिडेस लेने जा इंग्डेस लेने के लिए सबसे पहले मंटी मीटर को बजर के रेज पर सलेक्ट करने के जस्ट बाद रेड़ प्रोब को ब्लेक वायर से जोड़ना है और ब्लेक वायर को रेड़ तो देखिए दोस्तों इस मंटी मीटर में कुछ लो कुछ ओंग आएगा जो की साड़ी चार सो से साथ सो या नौ सो तक भी आता है जैसे कि आप देख रहे हैं कि साथ सो बासट ओम आ रहा है तो इसका मत्रब है इस कंट्रोलर में जो सप्लाई का ट्रेक है उसमें कोई सोर्टिंग नहीं लेकिन जब मैं इसका प्रोब बदलूँगा तो निल हो जाना चाहिए दोस्तों मैं इसका प्रोब बदलने जा रहा हूँ यानि अब हमने रेड को रेड में और ब्लैक को ब्लैक में जोड़ूँगा तो ये डिजिट गायब हो जाना चाहिए खोज दिर चलेगा और उसके बाद ये गायव हो जाना चाहिए अगर ऐसा हो जाता है तो सप्लाइब में कोई सोर्टिंग नहीं हो नहीं मानी जाए दोस्ते साथी साथ मैं आपको बताना चाहूंगा जिसे कि देखी अभी ये आउट अफ रेंज हो गया और ये सर्किट हैंने वीडियो आपके शामने आता जाएगा और live भी कर सकते हैं और comment कर सकते हैं डोस्तों आप हमलोग यह जो तीनँस के होते हैं इसके भी हम impidence लेंगे और जो impidence लेंगे तो इसमें कुछ देन के लिए digit नहीं कि यह सकता है। मैं ला रहा है तो दोस्ती एक इसमें जोड़ दिया दिखेए नहीं ला रहा है। और फिर इसमें भी हमें नहीं लाना चाहिए, अब इसमें कुछ digit आता है तो इसमें problem आनी जाएगी, लेकिन इसमें किसी विवाय से हम कैसे भी जोड़ रहें तो कुछ नहीं आ रहें, इसका मतलब है कि ये output विवाग में sorting नहीं, और ये supply input विवाग में कोई sorting नहीं है दोस्त तो ठीक उसी तरह से हम अब दूसरे subject की तरफ चलते हैं और उधर भी जानते हैं कि क्या sorting है या नहीं, तो इसके लिए क्या करना है, कि अब ये जो wires हैं, इसके बारे में थोड़ी सी जनकारी दे दूं कि ये क्या है, तो अगर आप गोर से देखें, तो ये हमारे 5 wires आते हैं जिसमें आपको छेपिन का वाइट कनेक्टर हैं, लेकिन वाइर होते हैं 5, और ये वाइर होता है sensor wire, तो sensor wire में supply, एक supply और ground होता है, जैसे कि red और black, आप देख रहें red और black, ये 5 गोल्ट supply दिया जाता है, और 0 गोल्ट दिया जाता है, जो कि 5 गोल्ट हमें इस सर्किट से DC to DC controller सर्किट से मिलता है, तो मैं इसका impedance लेने जा रहा हूं दोस्तों, इसमें जैसे कि मैंने इसमें लिया था red को red और black को black में जोड़े हुआ, तो ठीक उसी तरह से दिखी, हमने यहाँ पर red और black wire ये अलग लग ले लिया है, जो कि मैंने आपको सुविदा के लिए मैंने ज को करना चाहिए, इसका मतलब यह है कि इसमें कोई sorting नहीं है, फिर आप हमें क्या करना है, कि red prop को black wire से जोड़े रखना है, और जो ये sensor wire है हमारा 3, green, blue और yellow, तो मैं green वाले का impedance ले रहा हूं, यहाँ पर मैंने extend किया है, तार को, इसमें कुछ औ-कुछ ओम आना चाहिए, इस 1040 ओम करना है, ठीक, उसी तरह से 1040 ओम, यहाँ पर भी कुछ और कुछ मिलना चाहिए, देखिए, लगभग से मिल रहा है, और उसके बाद एक और है wire, यह लगभग एक जैसा मिलना है, इसका मतलब यह होता है, कि sensor wire के तीनों wire ओपा, लगभग एक जैसा impedance आ रहा है, तो sensor wire स जूरे component भी ठीक है, यानि sensor circuit में कोई भी problem नहीं है, दोस्त, तो दोस्तो हम लोग फिर अगले वीडियो में आप से जरूर मिलेंगे, और इसे आगे की जनकारी आपको दी जाए, तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा है, कॉमेंट बाक्स में जरूर हमें बताएंगे और लाइक और सब्क्राइब धी करना है, क्यूकि आपको नहीं ने वीडियो की जनकारी मिलेगी, और हम लेक्स वीडियो में फिर हमें से आगे की तरीके आपको बताएंगे, दोस्तों, घंक्यू, घंक्यू भेरिक मunst दोस्तों